हेलो एंड welcome दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। और मैं हूं आपका दोस्त विराट भाई और आज हम बात करने वाले हैं द हंड्रेड कंपटीशन 2022 के बारे में, जो जल्दी ही स्टार्ट होने वाला है और बेहतरीन कंपटीशन होता है, एक अच्छी लीग होती है। लास्ट ईयर इसका आगाज़ हुआ था, लास्ट ईयर ये लीग स्टार्ट हुई थी, पहला इसका एडिशन हुआ था और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट इसने अर्न करके दिया था पंटर भाइयों के लिए। तो आज हम इस पूरी लीग का Preview करेंगे कि इस लीग में कितनी टीमें पार्टिसिपेट करेंगी, कहाँ कहाँ कौन कौन से वेन्यू पे मैच खेले जाएंगे, इसके अलावा बुकी टीम कौन सी रहेगी, पंटर टीम कौन सी रहेगी, किस टीम के अंदर कौन से प्लेयर्स रहेंगे जो की प्लेयर्स रहेंगे, इसके अलावा प्री प्रेडिक्शंस की कौन सी टीमें फाइनल तक जा सकती हैं और कितने परसेंट चांसेस रहेंगे मैच में चेस होने के और कितने परसेंट चांसेस रहेंगे मैच में डिफेंड होने के। तो इस पूरी वीडियो में कवर करेंगे इन सारे टॉपिक्स को। तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, और वीडियो को लाइक करिए वरना मत जाइएगा। साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर होने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमारा कॉन्टैक्ट नंबर nine seven double one six five nine five four nine आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है, इसको अपने मोबाइल में सेव कर लीजिए। किसी भी मैच की कंफर्म विनिंग रिपोर्ट के लिए, शॉर्ट शॉर्ट विनिंग रिपोर्ट के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो the hundred the hundred competition 2022 ये जो स्टार्ट होगा, ये स्टार्ट होगा आपका तीन अगस्त से। तीन अगस्त 2022 से ये स्टार्ट होने वाला है। देखा जाए तो आज 21 तारीख हो चुकी है और अगले 10 से 12 दिन में ये कंपटीशन स्टार्ट हो जाएगा। अब बात करें हम इसमें कौन-कौन सी टीमें पार्टिसिपेट करेंगी, कितनी टीमें पार्टिसिपेट करेंगी, तो टोटल पांच टीमें इसके अंदर आपको पार्टिसिपेट करती नज़र आएंगी, जिसमें सबसे पहले आपको Trent Rocket, Southern Brave, Oval Invincibles, Manchester Original, इसके अलावा आपको Birmingham Phoenix, Northern Superchargers, London Spirit और वेल्स फायर। ये टोटल आठ टीमें पार्टिसिपेट करेंगी लास्ट ईयर की तरह। लास्ट ईयर भी आठ ही टीमों के साथ ये लीग स्टार्ट की गई थी और इस बार भी आठ ही टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ एक बात और याद रखिएगा, जिन लोगों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दिया जाएगा। साथ ही साथ जो हमारा पहला कमेंट होगा उसमें पिन करके दिया जाएगा, कहीं से भी आप जाके लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा इसके अलावा आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे जाकर विराट भाई फोर्टी एट, विराट भाई फोर्टी एट लिख दीजिएगा, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। ब्रैट भाई फोर्टी फाइव, सॉरी ब्रैट भाई फोर्टी फाइव अगर आप सर्च करेंगे तो डायरेक्टली आप हमारे चैनल पे पहुंच जाएंगे। इसके अलावा अगर हमारे साथ व्हाट्सएप पे काम करना चाहते हैं nine seven double one six five nine five four nine पे कांटेक्ट कर लीजिएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे पहले हम सारी टीमों पे। तो नंबर एक पे बात करते हैं हम लंदन स्पिरिट में कौन-कौन से खिलाड़ी आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले Zak Crawley, Mark Wood, Glenn Maxwell, Eoin Morgan, Dan Lawrence, Adam Rossington, Ravi Bopara, Balke Cullen, Brad Heal, Kieron Pollard, Liam Dawson, Riley Meredith, Jordan Thompson, Daniel Weld Drummond and Chris Wood. ये रहेंगे प्लेयर्स लंदन स्पिरिट के टोटल प्लेयर्स। अब इसमें से सिलेक्टेड इलेवन को खिलाया जाएगा जो नेट पे अच्छा परफॉर्म करेंगे या जो प्रीवियस लीग में, प्रीवियस टूर्नामेंट में, प्रीवियस मैचेस में अच्छा खेल के आ रहे हैं। अब मैं आपको इसमें की प्लेयर्स बता देता हूँ कि कौन-कौन से इसके अंदर की प्लेयर्स रहेंगे जो बॉल से और बैट से आपको एक अच्छा कंट्रीब्यूशन देते नजर आएंगे, अच्छी परफॉर्मेंस देते नजर आएंगे। इसमें आपको मिलेंगे जैक क्रॉली, ग्लेन मैक्सवेल, इसके अलावा आपको इसमें मिलेंगे रवि बोपारा, इसके अलावा आपको मिलेंगे इसमें रैली मेरेडिथ, इसके अलावा आपको मिलेंगे कायरन पोलार्ड। बाकी प्लेयर्स भी अच्छा करेंगे लेकिन कंसिस्टेंट जो परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी वो इन प्लेयर्स की साइड से मिलेगी। अब नज़र डाल लेते हैं वेल्स फायर पे। वेल्स फायर में आपको टॉप में मिलेंगे जॉनी बेयरस्टो, उसके बाद आपको मिलेंगे ऑली पॉप, उसके बाद Ben Duckett, Jack Well, David Payne, Louis du Plooy, Ryan Higgins, J J Kopp, Gio Clark, Tom Banton, Adam Zampa, David Miller, Naseem Shah, Sam Hain और जैकब बेथल। ये रहेंगी टोटल बेंच स्ट्रेंथ और total team strength Wales Fire की। अब इसमें से जो प्लेइंग इलेवन में आपको नज़र आ सकते हैं और अच्छी परफॉर्मेंस करते नज़र आ सकते हैं Jonny Bairstow, Ben Duckett, Louis du Plooy, इसके अलावा आपको Gio Clark, Tom Banton, Adam Zampa. और बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग थोड़ा सा वेल्स फायर का वीक है, कोई अच्छे नाम या अच्छे बॉलर्स वेल्स फायर में नहीं है, लेकिन बैटिंग के मामले में वेल्स फायर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है। अगली टीम पे चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारी टीम है वो है मैनचेस्टर ओरिजिनल। इसमें आपको Jos Buttler, Ollie Robinson, Philip Salt, Matt Parkinson, Jamie Overton, Tom Hartley, Tom Lammonby, Colin Ackermann, Fred Klaasen, Kelvin Harrison, Andre Russell, Larry Evans, Wanindu Hasaranga, Daniel Worrall, Sean Abbott. ये टोटल प्लेयर नज़र आएंगे। अब इसमें से जो बेस्ट प्लेयर रहेंगे आपको Jos Buttler, Philip Salt, Daniel Worrall, Sean Abbott, Wanindu Hasaranga, Andre Russell, Larry Evans. इसके अलावा आपको Tom Lammonby. ये टोटल प्लेयर आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस देते नज़र आएंगे और साथ ही साथ जेमी ओवरटन जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अच्छा काम डाल देते हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर या शॉर्ट फॉर्मेट के अंदर। तो देखा जाए तो मैनचेस्टर की जो टीम है वो बहुत स्ट्रांग नज़र आ रही है, बैटिंग के साइड से भी बॉलिंग के साइड से भी। बात करें नॉर्थन सुपर चार्जर्स की, तो नॉर्थन सुपर चार्जर्स में आपको बेन स्टोक्स मिलेंगे जिन्होंने रिसेंटली अभी ओडीआई से संन्यास ले लिया है और टी ट्वेंटी में कैसा परफॉर्म करेंगे, because ये तो टी ट्वेंटी से भी शॉर्ट फॉर्मेट है। टी ट्वेंटी में वन ट्वेंटी बॉल्स का होता है, ये ओनली हंड्रेड बॉल का होता है, इसमें हंड्रेड बॉल्स का ही टूर्नामेंट होता है। इसके बाद आपको Adil Rashid, David Willey, Faf du Plessis, Harry Brook, Brydon Carse, Matthew Potts, John Simpson, Adam Lyth, Callum Parkinson, Dwayne Bravo, Wahab Riaz, Adam Hose, Roelof, Roelof van der Merwe और आपको मिलेंगे लास्ट में ल्यूक राइट। अब इसमें अगर हम बैटिंग की बात करें जो रिसेंटली अच्छा परफॉर्म करके आए हैं और जो इन फॉर्म बैटर हैं, तो आपको मिलेंगे फैफ डुप्लेवी, फैफ डुप्लेसिस और डेविड विली। इसके साथ आपको मिलेंगे Harry Brook, Adam Lyth Yorkshire के साइड से बहुत अच्छा खेल रहे थे और इसके बाद आपको मिलेंगे एडम होस। ये बहुत अच्छी बैटिंग स्ट्रेंथ आपको नज़र आएगी नॉर्थन सुपर चार्जर की साइड से। और अगर हम बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग भी इन्होंने ठीक ठाक बॉलिंग रखी है, जिसमें ड्वेन ब्रावो हैं, वहाब रियाज हैं, इसके अलावा ब्रैडन क्रेस बॉलिंग करते हैं और कैलम पार्किंसन जो स्पिन में लास्ट ईयर उन्होंने काफ़ी अच्छा इम्पैक्टफुल बॉलिंग की थी। अगली टीम पे चलते हैं बर्मिंघम फिनिक्स पे। बर्मिंघम फिनिक्स में आपको मिलेंगे Chris Woakes, Liam Livingstone, Moeen Ali, Adam Milne, Vinny Howell, Tom Abell, Will Smith, Chris Benjamin, Miles Hammond, Henry Brook, Jack Leach, Matthew Wade, Ollie Stone, Kane Richardson, Matthew Fisher. अब बात करें बर्मिंघम फिनिक्स की, तो बर्मिंघम फिनिक्स बॉलिंग और बैटिंग में बहुत स्ट्रॉन्ग टीम नज़र आ रही है। अगर हम बैटिंग की बात करें तो आपको लिविंगस्टन, मोइन अली, इसके बाद आपको Tom Abell, Will Smith, Chris Benjamin और माइल्स हैमोंड, ये आपको बैटिंग में काफ़ी अच्छी डेप्थ देते नजर आएंगे। अब बात करें बॉलिंग की, तो बॉलिंग में आपको केन रिचर्डसन ऑस्ट्रेलिया के हैं, इसके अलावा आपको मैथ्यू फिशर, क्रिस वोक्स और हेनरी ब्रूक्स काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं और नए प्लेयर हैं अभी ये हेनरी ब्रूक्स, इनका जो डोमेस्टिक में परफॉर्मेंस रहा है बहुत अच्छा रहा है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ के नज़र डाल लेते हैं ओवल पे। तो ओवल की टीम में आपको मिलेंगे Sam Curran, Rory Burns, Jason Roy, Sam Billings, Tom Curran, Will Jack, Saqib Mahmood, Reece Topley, Jordan Cox, Sunil Narine, Rilee Rossouw, Danny Wicks, Hilton Cartwright, Matthew Millen and Jack Lanning. Batting इनकी भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, जिसमें आपको सैम करन बैटिंग बॉलिंग दोनों करते नजर आएंगे। रॉरी वन टेस्ट के प्लेयर है तो इनको मैं ज़्यादा अच्छा इम्पैक्टफुल प्लेयर काउंट नहीं करता हूँ, लेकिन विकेट कीपिंग करते हैं तो कीपिंग के पर्पज़ से ये खेल सकते हैं। इसके साथ आपको Jason Roy, Sam Billings, Will Jack और रायल रोसो बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। साथ ही साथ सुनील नरेन भी नीचे आके अच्छा हिटिंग कर लेते हैं। बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में आप इनको आपको Tom Curran, Saqib Mahmood, Reece Topley, Sunil Narine ये आप और डैनी विरिक्स ये आपको बॉलिंग में मिलेंगे। साथ ही साथ बैटिंग में आपको जॉर्डन कॉक्स की साइड से भी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल सकती है। ये मिडिल ऑर्डर में आते हैं और अच्छा हिटिंग कर जाते हैं। अब बात करें साउथर्न ब्रेव की, तो साउथर्न ब्रेव में आपको जॉफ्रा आर्चर खेल भी सकते हैं, नहीं भी खेल सकते बिकॉज आईपीएल में भी सिलेक्ट किया गया था लेकिन खेल नहीं पाए थे। इसके बाद Marcus Stoinis, James Vince, Tymal Mills, Chris Jordan, George Garton, Alex Davis, Jack Lintott, Tim David, Ross Whiteley, Craig Overton, Quinton de Kock, Joe Weatherly, Daniel Montri and Rehan Ahmed. Southern Brave last year की फाइनलिस्ट और कप विनर टीम थी, कप विनर टीम थी साउथर्न ब्रेव लास्ट ईयर की। बट इस साल थोड़ी सी टीम वीक हुई है, कुछ प्लेयर्स दूसरी टीमों में जा सके। इस टीम की स्ट्रेंथ की बात करें तो आपको James Vince, Marcus Stoinis, Quinton de Kock, ये तीन आपको बड़े नाम नज़र आ रहे हैं और टिम डेविड बैटिंग की साइड से। बॉलिंग की बात करें तो टैमल मिल, क्रिस जॉर्डन, इसके बाद आपको क्रैग ओवरटन, जोफ्रा आर्चर का पॉसिबल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, तो इसको हम प्रॉपर में काउंट नहीं करते हैं कि प्लेइंग इलेवन का पार्ट होंगे नहीं होंगे। तो बैटिंग की साइड से देखा जाए और बॉलिंग की साइड से देखा जाए तो बैलेंस टीम नज़र आती है, लेकिन जिस तरीके का परफॉर्मेंस उन्होंने लास्ट ईयर दिया था उस तरीके के परफॉर्मेंस को कंटिन्यू कर पाएगी या नहीं कर पाएगी वो तो जब मैच स्टार्ट होगा तभी पता चलेगा। लेकिन मेरे हिसाब से लास्ट ईयर के मुकाबले ये अच्छा परफॉर्मेंस बार नहीं कर पाएगी। आगे चलते हैं, आगे चल के देख लेते हैं ट्रेंट रॉकेट को। ट्रेंट रॉकेट में आपको जे रूट टी ट्वेंटी में कोई ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट रहता नहीं है, इनका टेस्ट प्लेयर है। David Malan, Rashid Khan, Alex Hales, Lewis Gregory, Marchant de Lange, Luke Wood, Samit Patel, Matthew Carter, Steven Molineux, Tom Morris, Tom Kohler Cadmore, Colin Munro, Ian Cockbain, Luke Fletcher. ये रहेगी टीम ट्रेंट रॉकेट की। अब ट्रेंट रॉकेट की टीम में देखा जाए तो जो करंट में खेल रहे हैं वो बहुत कम प्लेयर है। वो प्लेयर ज़्यादा हैं जो अब सिर्फ लीग मैचेस खेलते हैं या डोमेस्टिक या अदर मैचेस नहीं खेलते हैं। अब इसमें इनफॉर्म प्लेयर की बात करें, डेविड मलान आपको इनफॉर्म नज़र आ रहे हैं, राशिद खान आपको इनफॉर्म नज़र आएंगे। इसके अलावा आपको Tom Keller Tom Kohler Cadmore ने ठीक ठाक परफॉर्म किया है अभी जो रिसेंटली इनका नेटवेस्ट टी ट्वेंटी हुआ है उसमें। कॉलिन मुनरो अच्छा परफॉर्म करते हैं लीग मैचेस में, अच्छे रिकॉर्ड्स हैं इनके। तो ये प्लेयर्स रहेंगे इनके जो फॉर्म में रहते हैं। एलेक्स हेल्स पिछले एक साल से स्ट्रगल करते नज़र आए हैं, पी एस एल के अंदर भी कुछ अच्छा नहीं कर पाए और नेटवेस्ट टी ट्वेंटी में भी एक मैच में चलते हैं, दो तीन मैच में फिर नहीं चलते हैं, तो एवरेज खेल रहे हैं। तो टैलेंट रॉकेट भी एवरेज टीम नज़र आती है। अब बात कर लेते हैं वेन्यू की, तो टोटल आठ वेन्यू पे ये मैच होगा, जिसमें सबसे पहले आएगा आपका Manchester Old Trafford cricket ground, जो कि होम ग्राउंड रहेगा मैनचेस्टर ओरिजिनल्स का। उसके बाद आपको मिलेगा हेडिंगली क्रिकेट ग्राउंड लीड्स का, जो कि नॉर्थन सुपर चार्जर का होम ग्राउंड है। देखिए होम ग्राउंड का बहुत फ़र्क पड़ता है, आपको पता होना चाहिए कि कौन सी टीम का होम ग्राउंड क्या है। जो जिस टीम का होम ग्राउंड होता है वो उस पर कहीं ना कहीं अच्छा परफॉर्म करती है दूसरे ग्राउंड के मुकाबले, because वो उस पर प्रैक्टिस करती है और वो उस ग्राउंड को समझती है। अब बात करें तीसरे पे, तीसरा आपको मिलेगा एडवेस्टन क्रिकेट ग्राउंड बर्मिंघम में, जो कि बर्मिंघम फिनिक्स का होम ग्राउंड रहेगा। उसके बाद ट्रेंट ब्रिज नॉटिंघम, जो कि ट्रेंट रॉकेट का होम ग्राउंड है। इसके बाद आपका बेल्स फायर का जो होम ग्राउंड रहेगा वो रहेगा सोफिया गार्डन कार्डिफ, जो बेल्स फायर का होम ग्राउंड है। लॉर्ड्स का जो लंदन का ग्राउंड है वो लंदन स्पिरिट का होम ग्राउंड रहेगा और ओवल लंदन में जो ग्राउंड है वो ओवल इनविंसिबल्स का होम ग्राउंड रहेगा। इसके साथ द रोज़ बॉल साउथहैम्पटन का जो ग्राउंड है वो साउथर्न ब्रेव का होम ग्राउंड रहेगा। अब जब भी कोई टीम अपने होम ग्राउंड में खेलती है तो कहीं ना कहीं वो अच्छा परफॉर्म करती है, because वो उस पर काफ़ी टाइम से प्रैक्टिस कर रही होती है और वो उस ग्राउंड को जानती है कि वहाँ उस ग्राउंड में किस तरीके से खेला जाता है कंपेयर टू अदर टीम। तो ये रहेंगे टोटल वेन्यू, आठ वेन्यू पे ये मैचेस कराए जाएंगे। टोटल थर्टी फोर मैचेस की ये लीग होगी। अब बात कर लेते हैं बुकी टीम और पंटर टीम की। तो बुकी टीम जो रहेंगी, जो अभी तक मैंने कैलकुलेशन की है और जो मैंने प्लेयर्स को देख के, प्लेयर्स की परफॉर्मेंस को देख के निकाला गया है, उसमें निकाला है हमने London Spirit, Trent Rocket, Southern Brave, Bells Fire. ये चार टीमें जो हैं बुकी टीम रहेंगी, जो बुकी को सपोर्ट करेंगी, पंटर को सपोर्ट नहीं करेंगी। इसके अलावा जो पंटर टीम्स रहेंगी वो रहेंगी Birmingham Phoenix, Northern Supercharger, Oval Invincibles और मैनचेस्टर ओरिजिनल। ये चार टीमें पंटर टीम रहेंगी। तो अगर आप एक अच्छी अर्निंग करना चाहते हैं, आप एक अच्छा अमाउंट अर्न करना चाहते हैं, तो आप पंटर टीम के साथ जाइएगा। पंटर टीम आपको कहीं ना कहीं प्रॉफिट दे के जाएगी इस पूरी लीग के अंदर। बात करें प्री प्रेडिक्शंस की, तो देखिए इस लीग के अंदर 65% टारगेट आपको चेस होते नज़र आएंगे और 35% चार्जेस जो स्कोर्स होंगे वो आपको मैचेस में वो डिफेंड होते नज़र आएंगे। 65-35 में कुछ मैचेस रेन इफेक्टेड रहेंगे, रेन की वजह से बॉल्स कम हो सकती हैं, रेन की वजह से मैच नहीं भी हो सकते हैं, तो कुछ ऐसे मैच भी आपको देखने को मिलेंगे। कप विनर की बात करूं तो इस साल का जो कप विनर मुझको नज़र आता है वो मैनचेस्टर ओरिजिनल और ओवल इनविंसिबल्स नज़र आता है। इसके अलावा अगर मैं एवरेज स्कोर की बात करूं तो एवरेज स्कोर जो आपको इस पूरी लीग में, पूरे टूर्नामेंट में आपको देखने को मिलेगा, 122 145 का आपको इसमें एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा। अगर 120 से नीचे का स्कोर लग रहा है तो डेफिनेटली वो स्कोर ईजिली चेस हो जाएगा। 145 टू 170 का जो स्कोर होगा ये टफ स्कोर होंगे। अगर कोई भी टीम 145 प्लस का स्कोर फर्स्ट बैट करके लगा रही है तो वो एक अच्छा स्कोर लगा रही है और वो उसको डिफेंड करने की पूरी पूरी कोशिश करेगी और कर भी सकती है। रीज़न क्या रहेगा, क्योंकि हंड्रेड बॉल का टूर्नामेंट होगा, ये ट्वेंटी ओवर का टूर्नामेंट नहीं है, ये हंड्रेड बॉल्स का टूर्नामेंट है। और हंड्रेड बॉल टूर्नामेंट में 140, 145 का स्कोर एवरेज स्कोर रहेगा। मैंने आपको बताया 120 टू 145 नॉर्मली जो आपको स्कोर देखने को मिलेंगे 140, 145, 150, 135, 130, ये स्कोर आपको देखने को मिलेंगे। जहाँ भी स्कोर 150 के ऊपर जाएगा उस टीम के जीतने के चांसेस उतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब किए हुए मत जाइएगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही टूर्नामेंट स्टार्ट होगा डेली हर मैच की Preview वीडियो आपको इस चैनल पे मिलेगी और उस वीडियो में आपको प्रॉपर प्रेडिक्शन दी जाएगी, प्रॉपर दोनों ही टीमों को कंपेयर करके बताया जाएगा कौन सी टीम स्ट्रांग है, कौन सी टीम वीक है, किस टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, प्रॉपर आपको बताया जाएगा। इसके अलावा जो कंफर्म विनिंग रिपोर्ट आपको दी जाएगी वो दी जाएगी हमारे contact number nine seven double one six five nine five four nine पे। तो जल्दी जल्दी नंबर को सेव कर लीजिए और साथ ही साथ टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। जितने भी हमारे ओपन मैचेस आते हैं सारे के सारे हमारे टेलीग्राम पे आते हैं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि पहले प्लेइंग इलेवन कुछ होती है, सडनली किसी प्लेयर को चोट लग जाए, मैच से पहले प्लेइंग इलेवन चेंज हो जाए, तो क्या होता है कि प्रेडिक्शन भी चेंज हो जाती है और match report भी चेंज हो जाती है। एक प्लेयर के खेलने ना खेलने से या फिर वेदर कंडीशन होने से, बारिश के हो जाने से, बॉल्स कम हो जाने से भी फ़र्क पड़ जाता है। तो अगर हमें कभी भी कोई भी अपनी अपडेट चेंज करनी होती है तो हम कहाँ करते हैं? टेलीग्राम पे करते हैं। तो टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप विराट भाई फोर्टी फाइव डाल के सर्च कर सकते हैं और हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you for watching, take care, love you all.